Hello everyone, welcome to Brahmi academy. आज हम देखेंगे मध्य प्रदेश में कौन सा जिला कब बनाया गया, वो भी ट्रिक के साथ। तो लास्ट तक वीडियो जरूर देखिएगा और आप देखेंगे कि इस एक छोटे से वीडियो में आपको कितनी आसानी से याद हो जाएगा कि मध्य प्रदेश में कौन सा जिला कब बनाया गया है। तो चलिए टाइम वेस्ट ना करते हुए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे 1956 में जब हमारा क्या बना था, मध्य प्रदेश बना था। तो आपको पता है मध्य प्रदेश वाले इलाके में छत्तीसगढ़ भी जुड़ा हुआ था, ठीक है। तो ये पूरा हो गया आपका मध्य प्रदेश का मैप। बात करें मध्य प्रदेश में जिले कितने थे, अच्छा छत्तीसगढ़ भी साथ में था ही 1956 से लेके 2000 तक। तो हम ये नहीं देखेंगे कि छत्तीसगढ़ का कौन सा जिला कब बना है ना, साथ में ही बन रहे थे मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के। हम सिर्फ, हमारा सिर्फ फोकस रहेगा मध्य प्रदेश के जिलों पर। तो 1956 में हमारे पास कितने जिले थे, ये थे आपके 43 डिस्ट्रिक्ट्स, ठीक है, तिरालीस जिले हमारे पास थे 1956 में। याद रखिएगा मध्य प्रदेश में 1956 में मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ को मिलाकर तिरालीस जिले थे। उसके बाद फिर आप देखेंगे 1972 में, बहत्तर का आप याद करने के लिए बना सकते हैं बेहतर, ठीक है, बहत्तर का बेहतर बना सकते हैं। तो बेहतर करने के लिए क्या बनाया गया, दो जिले बनाए गए 1972 में, भोपाल और राजनांदगांव। ये तो आपके छत्तीसगढ़ का है तो इसको याद नहीं रखना है, आपको फोकस करना है भोपाल में। तो पहले भोपाल सीहोर तह-, सीहोर जिले की तहसील हुआ करती थी 1972 में, मतलब हमने भोपाल को क्या किया और बेहतर बनाया, और क्या बना दिया, जिला। बेहतर बनाने के लिए हमने भोपाल को बनाया जिला, तो भोपाल का याद रखना बेहतर, 1972 में हमने भोपाल जिला बनाया था, ठीक है। नेक्स्ट देखिए मई उन्नीस सौ अंठानवे, अंठानवे में जाके हमने चार आपके क्या बनाए, जिले बनाए। मई उन्नीस सौ अंठानवे याद रखिएगा, ये आपका बी आर दुबे कमेटी की रिकमेंडेशन पे बना था, ठीक है। बी आर दुबे कमेटी थी, उन्होंने बोला था कि उन्होंने रिकमेंड दी थी 10 जिले बनाने की, ठीक है। तो 10 जिले में से जो आपके 4 जिले थे वो थे मध्य प्रदेश के। तो ये 4 जिले कौन-कौन से थे, बड़वानी, श्योपुर, डिंडोरी, कटनी। आपको याद कैसे करना है, याद करिएगा इसकी ट्रिक बी एस डी के, ठीक है, बी एस डी के। तो बी फॉर बड़वानी हो गया, तो बी से आपका हो गया बड़वानी, ठीक है। मैप में देखते चलेंगे, बड़वानी आपका आता है ये वाला इलाका। बड़वानी, बड़वानी किससे अलग होके बना था, तो ये बना था खरगोन से अलग होके, ठीक है। तो ये हुआ खरगोन से अलग होके बना बड़वानी। फिर आप देखेंगे एस फॉर क्या हुआ आपका, श्योपुर, ठीक है, बी एस डी के, श्योपुर। श्योपुर कहाँ पे मिलेगा, ये इलाका है आपका श्योपुर, ठीक है, ये श्योपुर का इलाका है। याद रखिएगा ये किससे अलग होके बना था, मुरैना से, ठीक है, मुरैना से अलग होके बना ये आपका श्योपुर। खरगोन से अलग होके बना बड़वानी। बी एस डी के याद रखना है, दिमाग में चलाते रहना है। डी फॉर आपका क्या हो गया, डी फॉर डिंडोरी, ठीक है, डिंडोरी किससे अलग होके बना था, तो यहाँ पे है आपका, देखिए ये रहा डिंडोरी, डिंडोरी अलग होके बना था मंडला से, ठीक है, तो मंडला से अलग होके बना आपका डिंडोरी। और के फॉर आपका हो गया, के फॉर कटनी, ठीक है, के फॉर हो गया आपका कटनी, तो ये रहा आपका कटनी, जो कि किससे अलग होके बना था, ये पड़ोसी जबलपुर से अलग होके बना था, ठीक है। तो ये याद रखना है आपको, Barwani, Sheopur, Dindori, Katni, B S D K, ये मई उन्नीस सौ अंठानवे में बनाए गए थे, ठीक है, ये याद रखिएगा, मई उन्नीस सौ अंठानवे बी आर दुबे कमेटी, उनकी रिकमेंडेशन से बने थे बी एस डी के, मतलब बड़वानी, श्योपुर, डिंडोरी, कटनी, चार जिले बनाए गए थे। टोटल उन्होंने दस जिले बनाने का बोला था, तो छह जिले जो थे वो छत्तीसगढ़ में बनाए गए, चार जिले हमारे बनाए गए मध्य प्रदेश में, ठीक है। फिर नेक्स्ट देखिए, अगले ही महीने जून उन्नीस सौ अंठानवे में सिंहदेव कमेटी, एक और कमेटी आती है सिंहदेव कमेटी, ठीक है, सिंहदेव समिति की रिकमेंडेशन पे फिर से छह जिले बनाए गए। इन छह जिले में तीन जो थे वो मध्य प्रदेश के थे, ठीक है, तीन मध्य प्रदेश के थे। कौन कौन से? हरदा, उमरिया, नीमच। याद करने के लिए आपको क्या करना है, हुन, एच यू एन। अगर आपको कहीं पे बोलना होता है ना हूं, मतलब कुछ भी आप बोलेंगे तो कुछ ज्यादा नहीं बोलना, तो आप सिर्फ हूं में आंसर करते हैं, तो ये वही वाला है हूं, याद रखना है आपको, ठीक है। तो हरदा, उमरिया, नीमच, हूं, एच यू एन। हरदा देखिए, एच फॉर हो गया आपका हरदा, यू फॉर हो गया उमरिया, एन फॉर हो गया नीमच, ठीक है। लोकेशन इसकी देख लीजिए। map आपको अगर याद करना है तो मेरा एक mp map का बहुत ही अच्छा वीडियो है जो आपको पूरे के पूरे जिले लोकेशन के साथ याद करवा देगा, ट्रिक के साथ आसानी से, तो उसे जरूर देख लीजिएगा। ये है आपका हरदा, ये है आपका हरदा, ठीक है, ये रहा हरदा। उसके बाद है you for Umaria, तो यहाँ देखिएगा ये है आपका उमरिया, ठीक है, ये है उमरिया। और तीसरा है आपका नीमच, तो ये रहा आपका नीमच, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, हरदा बना था नर्मदापुरम से अलग होके, नर्मदापुरम, ठीक है। फिर आपका नीमच बना था मंदसौर से अलग होके, मंदसौर। और ये आपका उमरिया बना था शहडोल से अलग होके, ठीक है, तो ये याद रखना है आपको। तो ये हो गया हूं एच यू एन, उसके पहले हमने बताया बी एस डी के, ठीक है, तो ये हो गया आपका B S D K, Barwani, Sheopur, Dindori, Katni, ठीक है, हरदा, उमरिया, नीमच। तो ये हो गया आपके 1998, 1998 में मई में हमने बी एस डी के बनाया, जून में हमने एच यू एन हूँ बनाया, ठीक है, ये याद रखना है। उसके पहले भोपाल कब बना था, हम बेहतर बनाने के लिए हमने भोपाल को जिला बना दिया था, तो ये याद करते रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, उन्नीस सौ अंठानवे के बाद आता है आपका 2000। 2000 में क्या हुआ था, कोई जिला नहीं बना था, विभाजन हुआ था। विभाजन हुआ था तो उस टाइम तक मतलब हमारे पास टोटल जिले कितने आ गए थे, 61। छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश को मिलाकर हमारे पास जिले थे 61। फिर जब हम विभाजित हुए छत्तीसगढ़ से तो हमारे पास कितने बचे, 45। तो याद रखिएगा 2000 में जब हम छत्तीसगढ़ से अलग हुए थे तो मध्य प्रदेश के पास थे 45 जिले, ठीक है। स्टार्टिंग में कितने थे, 43 जिले। 2000 में जब हम विभाजित हुए तो हमारे पास थे 45 जिले। अब जो भी जिला आएगा नेक्स्ट हम 46 से चालू करेंगे, ठीक है। तो फिर याद देखिए अगस्त 2003 में, तीन में आए आपके तीन जिले, अनूपपुर, अशोकनगर और ये आपका बुरहानपुर। इसको कैसे याद करना है, इसको याद करना है आपका जो अशोक है, अशोक और अनूप, अशोक और अनूप तीनों, यहाँ पे ती हैं दो ही, लेकिन आप तीनों याद रखिए, तीनों बुरे हैं, ठीक है। तो मेरे ख्याल से इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। ये हो गया आपका अशोकनगर, ये हो गया अनूपपुर और बुरे से हो गया बुरहानपुर। अच्छा, ये तीनों किसके लिए आया है, ये तीनों आया है 2003 के लिए, ठीक है। तो अशोक, अनूप तीनों बुरे हैं, तो अशोक, अनूप और बुरहानपुर तीनों कब दोनों मतलब तीनों कब बने हैं, 2003 में, ठीक है। तो इससे याद रखिएगा आपका अशोक नगर जो है ये यहाँ पे आपको पड़ेगा, ठीक है। ये रहा अशोकनगर, फिर उसके बाद देखेंगे ये रहा आपका अनूपपुर, ये रहा अनूपपुर और बुरहानपुर आपको पड़ेगा ये, ये रहा बुरहानपुर, ठीक है। तो याद रखिएगा ये रहा अशोकनगर, आपका जो ये अशोकनगर है ये उसके पड़ोसी गुना से अलग होके बना है, ठीक है। तो ये हो गया आपका अशोक, अशोक गुना से अलग होके बना है। ये आपका जो बुरहानपुर है, बुरहानपुर ये बना है खंडवा से अलग होकर, ठीक है, खंडवा से अलग होकर बना बुरहानपुर। और यहाँ पे आपका जो अनूपपुर है, अनूपपुर ये बना शहडोल से अलग होकर, ठीक है, ये बना शहडोल से अलग होकर। तो याद रखना है आपको, अशोक आपके अनूप, अशोक तीनों बुरे हैं, तो अशोकनगर, अनूपपुर, बुरहानपुर और ये आपके 2003, तीनों 2003 में बने हैं, ठीक है। उसके पहले हमने पढ़ा बी एस डी के, उसके बाद एच यू एन हुन, उसके पहले हमने पढ़ा 1972, बेहतर करना था हमें किसे, भोपाल को बेहतर डेवलपमेंट करना था भोपाल का, इसलिए हमने उसे जिला बनाया। तो ये हो गए आपके 2003 तक आ गए। बहत्तर उन्नीस सौ अंठानवे, उन्नीस सौ अंठानवे में मई में बना, मई उन्नीस सौ अंठानवे बी एस डी के, जून उन्नीस सौ अंठानवे में बना हुन, फिर उसके बाद आता है आपका 2003 अशोक अनूप, तीनों बुरे हैं, ठीक है। आई होप इतना आपको क्लियर हो गया होगा। और वो किस जिले से अलग होकर बने हैं ये भी आप साथ में देखते चलिएगा। फिर आता है 2008। अच्छा, ये कैसे याद करना है, याद रखिएगा 1998 में आपके बनाए गए थे, फिर आप ऐड करेंगे 5 साल, ठीक है, 1998, फिर आप ऐड करेंगे 5 साल तो होगा आपका 2003, ठीक है, 2003। तो 2003 में हमने जिले बना दिए। फिर 2003 में जैसे ही आप 5 साल ऐड करेंगे तो आएगा 2008, तो 2008 में फिर हम जिले बना देंगे। तो आप ऐसे याद कर सकते हैं कि हर 5 साल में जैसे ही सरकार के पास आता है चुनाव, तो वो क्या करती है, वो नए जिले बना देती है। जैसे अभी आप देख रहे हैं 2023 में एग्जैक्टली यही हुआ है, चुनाव आ गया और हमारे यहाँ 3 जिले बन गए, ठीक है। तो ऐसा ही कुछ हमेशा से होता आया है। उन्नीस सौ अंठानवे में जिले बने थे, उसके बाद 5 साल जैसे ही चुनाव आने वाला था 2003 का, हमने फिर क्या किया, फिर 2003 में जिले बना दिए। 2003 के जस्ट 5 साल बाद 2008 में हमने फिर जिले बना दिए। तो ऐसे करके फिर 2008 में फिर आप 5 ऐड करेंगे, तो फिर 2013 में आप जिला बनाएंगे, फिर 5 साल ऐड करेंगे तो फिर ये हो गया आपका 2018, 2018 में बनाएंगे, ठीक है। फिर याद रखिएगा कि अभी 2023 में बना है, ठीक है, अभी 2023 में फिर से जैसे ही इलेक्शन होगा आप फिर बना रहे हैं, तो ये जरूर याद करके रखिएगा। मतलब इसमें याद करने लायक कुछ है ही नहीं, आपको बस 5-5 साल जोड़ते जाना है। ये याद रखना है कि कब कौन सा बना है, ठीक है। तो आपका अशोक अनूप तीनों बुरे हैं, 2003 में बने। 2008 में आपको क्या करना है, यहाँ पे बने आपके अलीराजपुर और सिंगरौली, ठीक है। तो उसको याद करने के लिए कैसे कर सकते हैं कि अली को, अली को किसी बकरी ने, ठीक है, ये किसी बकरी हमने एक्स्ट्रा ले रखा है सिर्फ रिलेट करने के लिए, किसी बकरी ने 8 बार सींग मारी, है ना। हम किसी बड़े बैल से सींग नहीं मरवा रहे हैं क्योंकि बेचारा अली मर भी सकता है, ठीक है, हम सिर्फ बकरी से मरवा रहे हैं इसीलिए। तो अली को किसी बकरी ने आठ बार सींग मारी, ठीक है, अली को। तो यहाँ पे आपको मिलेगा 2008 अली और सिंगरौली, ठीक है, याद रखिएगा अली को आठ बार सींग मारी थी बक-, बकरी ने, ठीक है। अशोक और अनूप तीनों बुरे थे, तो बुरहानपुर हो गया, अशोकनगर हो गया और आपका अनूपपुर हो गया। फिर अलीराजपुर आपको देखना है, अलीराजपुर आपको मिलेगा यहाँ पे, ठीक है, ये रहा अलीराजपुर। अलीराजपुर अलग हुआ था झाबुआ से, ठीक है, ये याद रखिएगा, ये झाबुआ से अलग हुआ है। फिर आपको देखना है सिंगरौली, सिंगरौली रहा ये बिल्कुल लास्ट में, ये रहा सिंगरौली, और ये अलग होकर बना था किससे, सीधी से, ठीक है, तो सीधी से अलग होकर बना सिंगरौली, यहाँ पे झाबुआ से अलग होकर बना अलीराजपुर। अली को बकरी ने आठ बार सींग मारी थी, तो ये हो गया आपका 2008, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। फिर 2013, मैंने बताया कि आपको पांच पांच साल सिर्फ ऐड करते जाना है। 2008 में पांच जोड़ा, आ गया 2013। 2013 में आपका सिर्फ एक जिला बनता है। अच्छा, शुरू शुरू में आप देखेंगे 1998 में हमने चार बनाए जिले, फिर तीन बनाए, उसके बाद फिर 2003 में तीन बनाए, फिर 2008 में आके सिर्फ दो ही बनाए, फिर 2013 में आके एक ही बनाया, 18 में एक ही बनाया। तो क्या होता है, जैसे ही आपका बहुत बड़ा एरिया था मध्य प्रदेश का, तो बहुत सारी संभावनाएं थी जिले बनाने की। फिर धीरे धीरे हम क्या करने लग गए, दो, फिर तीन, फिर एक, एक पे आने लग गए कि एक हमने जिला बना दिया हर एक पांच साल में। इस बार शिवराज सिंह, अ, मामा जी ने क्या किया, सारे रिकॉर्ड तोड़ते हुए फिर से तीन जिले बना दिए, ठीक है। तो ये आगर मालवा बनता है आपका 2013 में। इसको कैसे याद करना है, आगर मालवा का आप उठाइए अगर, और तेरह का उठाइए तेरह, और आपने एक गाना तो सुना ही होगा, इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता, ठीक है। तो उसी से रिलेट करना है आपको कि अगर तू मेरी गर्लफ्रेंड नहीं बनी या मेरा बॉयफ्रेंड नहीं बना, लड़का लड़की दोनों ले सकते हैं अपने अपने लिए, अगर तू मेरी गर्लफ्रेंड नहीं बनी, नहीं बनी या बॉयफ्रेंड नहीं बना, तो इसमें तेरा घाटा है ना, इसमें तेरा घाटा, मेरा कुछ नहीं जाता, तो इसमें तेरा घाटा, तो ये तेरा लेके चलना है और ये अगर लेके चलना है। ये मैंने सॉन्ग से रिलेट कर दिया है, ये इसलिए बड़ा ब-, दिख रहा है, लेकिन इसमें सिर्फ दो चीजें आपको याद रखनी है, अगर और तेरा। अगर तू नहीं हुई मेरी या अगर मेरी गर्लफ्रेंड नहीं बनी, मेरा बॉयफ्रेंड नहीं बना, तो उसमें तेरा घाटा, मेरा कुछ नहीं जाता, तो ये याद रखना है, ठीक है, अगर और तेरा। लोकेशन देखिए, तेरा घाटा और ये हो गया आपका अगर, ठीक है, अगर और ये तेरा घाटा। आगर मालवा जो है वो आपको मिलेगा यहाँ पे, ठीक है, ये रहा आपका आगर मालवा। आगर मालवा राजस्थान साइड, ये अलग होकर बना था शाजापुर से, ठीक है, शाजापुर से अलग होकर बना आगर मालवा। तो अगर तू मेरी नहीं हुई तो इसमें तेरा घाटा, मेरा कुछ नहीं जाता। तो अभी तक देखिए आपने जितने भी पढ़े हैं, सबसे पहले तो 1972 बेहतर बनाया था हमें, हमें किसे बनाना था, भोपाल को। फिर 1998 में सबसे पहले तो आया था बी एस डी के, फिर उसके बाद आया था ये मई में आया था, ठीक है, फिर जून में आया था 1998 में ही हूँ एच यू एन हरदौ मरिया नीमच, ठीक है, यहाँ पे आपका बड़वानी, श्योपुर, डिंडोरी और कटनी, ठीक है। फिर पांच साल जोड़ेंगे आएगा आपका 2003। तो अशोक अनूप तीनों बुरे हैं, अशोक अनूप तीनों बुरे हैं, ठीक है, तो ये बुरे हैं वाला पार्ट हो गया। फिर आप देखेंगे 2008, आठ में आठ बार सींग किसको लगी थी, अली को। अली को आठ बार सींग मारी थी बकरी ने, आठ बार सींग मारी, तो ये हो गया आठ बार सींग अली को, ठीक है। तो अली, अलीराजपुर हो गया और सिंगरौली हो गया। यहाँ पे अशोक नगर, अनूपपुर और बुरहानपुर 2003। फिर हमने पढ़ा 2013, अगर तू मेरी नहीं होती तो ये अगर मालवा, ये हो गया आपका आगर मालवा, ठीक है, ये होगा 2013 में। फिर हमारा बना 2018, 18 में पहुंचते हैं। जैसे मैंने बताया आपको पांच साल ऐड करेंगे, 2018, अक्टूबर 2018 में बना निवाड़ी, ठीक है, अक्टूबर 2018 में बना निवाड़ी। तो निवाड़ी कहाँ पे बना, ये देखिए, निवाड़ी जो है ये है, ये टीकमगढ़ से अलग होके बना था, टीकमगढ़ से अलग होके बना निवाड़ी। इसको याद करने के लिए क्या करेंगे कि ऐसे हम जब भी कहते हैं कोई काम धाम नहीं करता है या ऐसे घूमता रहता है तो हम क्या कहते हैं, मतलब 18 साल का हो गया फिर भी कबाड़ी की तरह घूम रहा है, ठीक है। तो निवाड़ी का बनाना है कबाड़ी और 18 का रिलेट करना है 18 साल से, ठीक है, कि 18 साल के हो गए हो कबाड़ी की तरह घूम रहे हो, पढ़ाई लिखाई नहीं कर रहे, ठीक है। तो ये हो गया आपका निवाड़ी, निवाड़ी से बन गया आपका कबाड़ी, कबाड़ी की तरह घूम रहे हो 18 साल के होने के बाद भी, ठीक है। तो कबाड़ी और ये 2018, ठीक है। तो ये हो गया आपका, यहाँ पे ऐड कर लीजिए, यहाँ पे हो गया आपका 2018 और ये हो गया आपका निवाड़ी, ठीक है।
कबाड़ी 18 साल की उम्र तक कबाड़ी की तरह घूम रहे हो, ठीक है। 2013 इसमें 13 घाटा, अगर नहीं हुई तो, तो अगर हो गया आगर मालवा से, ठीक है। फिर ये हो गया आपका अली को 8 बार सींग मारी थी, सिंगरौली, अली राजपुर और 8 2008, ठीक है। 2003 में अशोक अनूप तीनों बुरे हैं। फिर हो गया जून में हुन, हरदा, उमरिया, नीमच। फिर मई में हो गया बीएसडी के आपका बड़वानी, श्योपुर, आपका डिंडोरी और कटनी। मैं इतनी बार बोल चुकी हूँ कि आपको जरूर ये चीजें याद हो गई होंगी, ठीक है। आगे देखते हैं, अभी 2023 में आपको 3 नए जिले मिलेंगे। सबसे पहला जो है, अच्छा पहले निवाड़ी जो था वो कौन सा था आपका, जो निवाड़ी है, निवाड़ी जिला है बावनवा, ठीक है। उसके पहले आपका जो आगर मालवा था, आगर मालवा, आगर मालवा था फिफ्टी फर्स्ट, बावन, इक्यावनवा, ठीक है। आगर मालवा के पहले सिंगरौली और फिर अलीराज, अलीराजपुर आते हैं, तो ये सब ऐसे ही चल रहा था। मऊगंज जो है वो आपका तिरपनवा जिला है, तिरपनवा कब बना है? 13 अगस्त, अभी अभी बना है, इसलिए आपको एग्जैक्टली टाइम याद रखना है, 13 अगस्त, ठीक है। तो 13 लोगों को हमने अगस्त आप कर सकते हैं, अगस्त याद करने के लिए कर सकते हैं आग से, ठीक है। तो जब बना मऊगंज, मऊगंज, मऊगंज का उठाइए आप गंजा, गंजे ने क्या किया था, 13 घरों में आग लगा दिया था, ठीक है। तो मऊगंज आपको मिलेगा यहाँ पे, ये रहा आपका रीवा, ये रहा रीवा, और यहाँ पे छोटा सा है आपका ये वाला इलाका मऊगंज, ठीक है। तो मऊगंज किससे अलग होके बना है? मऊगंज बना है रीवा से अलग होके, रीवा से अलग होके। याद करने के लिए क्या करेंगे कि जो गंजा था उसको सब बहुत चिढ़ाते थे, गंजा गंजा, बचपन से उसको बेचारे को चिढ़ा रहे थे। तो उसने क्या किया, 13 घरों में आग लगा दी, आग, ठीक है, 13 घरों में आग लगा दी। तो याद रखना है 13 अगस्त से हम बना रहे हैं 13 घरों में आग, 13 अगस्त 2023 तो याद ही रहेगा क्योंकि अभी बने हैं। और मऊगंज से हो गया आपका गंजा, तो एक गंजा था, बचपन से उसको गंजा गंजा कह के चिढ़ा रहे थे बच्चे, तो उसने 13 घरों में क्या करी, आग लगा दी, 13 अगस्त, ठीक है। ये हो गया आपका तिरपनवा जिला, ठीक है। चौवनवा जो है वो है आपका, ये मैंने जो है आप देखेंगे कि नोटिफिकेशन भी गजट में जो प्रकाशित होता है वो भी मैंने कर रखा है, तो अगर समझ में आएगा तो ठीक है, ये बस आपको दिखाने के लिए था। यहाँ पे जैसे है आपका मध्य प्रदेश भू राजस्व संहिता 1959 क्रमांक 20 सन 1959 की धारा 13 की उपधारा 2, ये जरूर याद करिएगा क्योंकि ऐसे ही क्वेश्चन कभी-कभी आपको MPPSC प्रीलिम्स में देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। तो ये याद रखिएगा कि धारा 13 उपधारा 2 में है और भू राजस्व संहिता एक्ट जो है ये 1959 का है, ठीक है।
नेक्स्ट देखते हैं, ये हो गया आपका पांढुर्ना। ये कौन से नंबर पे आएगा? ये आएगा फिफ्टी फोर्थ, ठीक है, चौवनवा। ये बना है पांच अक्टूबर को। तो मैहर और आपका पांढुर्ना दोनों आपको पांच अक्टूबर मिलेंगे, ठीक है। तो पांढुर्ना ये किससे अलग होके बना है? ये बना है छिंदवाड़ा से। तो ये रहा आपका पूरा छिंदवाड़ा और यहाँ पे आपको मिल जाएगा पांढुर्ना। तो ये रहा छिंदवाड़ा, उससे अलग होके बन गया पांढुर्ना। तो ये आप इसको पांडु पांडु भी कर सकते थे। वैसे मैं मांडू को भी पांडु कहती हूँ, लेकिन अब हमारे लिए एक नया पांडु आ गया है, सच में मतलब पांडु ही रहेगा, तो मांडू को कुछ और रिलेट कर लेंगे। यहाँ पे आप पांढुर्ना करते हैं। पांढुर्ना जो आपका पांडु है, ठीक है, पांडु पांच लो, पांच लोगों को ऑटो में बैठाकर कहाँ ले जा रहा था? मैहर, क्योंकि मैहर भी आपका पांच ही अक्टूबर को बना है, तो दोनों को एक साथ रिलेट कर सकते हैं कि आपका जो पांडु है, पांडु पांच लोगों को, तो ये हो गया क्या, पांच लोगों को। अक्टूबर से करिएगा, अक्टूबर, अक्टूबर से सीधे आप ऑटो बना सकते हैं, ठीक है। तो पांच लोगों को ऑटो में बैठा के, ऑटो में बैठा के कहाँ ले जा रहा था? मैहर, माता माता जी के दर्शन कराने, ठीक है, मैहर ले जा रहा था। ये हो गया। तो पांडु जो है पांच लोगों को ऑटो में बैठा के मैहर ले जा रहा था। पांडु पांच अक्टूबर, मैहर ये आपके हो गए कौन से, 2023 पांच अक्टूबर को बने हुए जिले। पांढुर्ना चौवनवा हो गया और आपका जो मैहर है, मैहर हो गया पचपनवा जिला, ठीक है। तो लाइन से आप जिले भी याद रखिएगा क्योंकि नंबर भी पूछ सकता है। उसके अलावा किस जिले से अलग हुआ है, मैहर देखिए किससे अलग होकर बना है, तो ये रहा आपका सतना, यहाँ पे अलग होके बन गया है मैहर, तो सतना से अलग होके बना आपका मैहर। रीवा से अलग होके बना मऊगंज और यहाँ पे छिंदवाड़ा से अलग होके बना पांढुर्ना। आप देखेंगे कि मैंने यहाँ पे गजट भी लगा रखा है हर जगह। ये इसलिए भी है कि अभी मेरे एक स्टूडेंट से बात हुई, उसने नोटिफिकेशन नहीं देखा था, तो उसे सच में नहीं पता था कि पचपन जिले हो गए हैं। शायद कहीं इंस्टाग्राम या मतलब सोशल मीडिया में इतना एक्टिव नहीं है, तो इसलिए उसने नोटिफिकेशन देखा ही नहीं और उसे पता ही नहीं था कि नोटिफिकेशन भी जारी हो चुका है और मध्य प्रदेश के पचपन जिले हो चुके हैं, ठीक है। तो इसलिए मैंने नोटिफिकेशन भी रखा कि जिन्हें कंफर्म नहीं है तो वो कर लें डेट के साथ। सबसे पहले तो आपको देखना है तेरह घरों में आग लगाई थी, तेरह अगस्त किसने, मऊगंज ने, मतलब गंजा गंजा कर रहे थे उसको, तो गंजे ने आग लगा दी थी। फिर पांढुर्ना जो है, पांडु आपका पांच लोगों को ऑटो में बैठा के मैहर ले जा रहा था, तो पांच अक्टूबर को हो गया मैहर और पांढुर्ना, ठीक है।
देखिए मैहर है और ये, ये अब इसमें जैसे आपको लिखना है तो आप सीधे सीधे लिख सकते हैं, स्टार्टिंग से देखेंगे, स्टार्टिंग से सबसे पहला आपका आया 1972 भोपाल। बहुत ही इजी तरीके से मैंने आपको सारे के सारे बता दिए, मुझे नहीं लगता कि अब आपको कहीं पे भी कंफ्यूजन होगी, है ना। एक बार फिर से देख लेते हैं, 1972 भोपाल, फिर मई 1998 BSDK, फुल फॉर्म आप ही बताइएगा, ये बड़वानी, ये आ, आपका श्योपुर, डिंडोरी और ये कटनी। फिर हो गया आपका जून 1998, ये हो गया हुन, तो ये हो गया आपका हरदा उमरिया नीमच। फिर आप पांच साल जोड़ते जाएंगे तो 2003 अशोक, अनूप, तीनों बुरे हैं, ठीक है, तीनों बुरे हैं, तो 2003 में अशोक नगर, अनूपपुर, बुरहानपुर। फिर आपने फिर तीन जोड़ा तो 2008, आठ बार किसको सींग मारी थी? अली को, अली को बकरी ने आठ बार सींग मारी, तो ये हो गया आपका, ठीक है। फिर पांच साल जोड़ेंगे तो ये हो गया आपका तेरह, तो तेरह घाटा आगर मालवा, अगर मेरी नहीं हुई तो ये हो गया आगर मालवा। फिर पांच साल जोड़ेंगे 2018, 18 साल में हम कबाड़ी की तरह घूम रहे हैं, ठीक है, हम नहीं मतलब हम किसी और की बात कर रहे हैं, तो कबाड़ी की तरह जो भी घूम रहा होगा उसकी बात करें। 2018 में कबाड़ी की तरह घूम रहा है तो ये हो गया आपका निवाड़ी, ठीक है। फिर आता है कौन सा, फिर आता है आपका 2023। 2023 में याद रखना है, एक तो तेरह घरों में आग लगाई थी, किसने लगाई थी? गंजे ने, क्योंकि गंजा गंजा उसको बोल रहे थे, तो आपका होगा ये मऊगंज। फिर हो गया आपका पांच लोगों को ऑटो में बैठा के, ऑटो में बैठा के जो आपका पांडु था वो कहाँ जा रहा था? पांडु जा रहा था मैहर, ठीक है, तो ये हो गया आपका मैहर। ये हो गया आपके सारे के सारे जिले और उनके ईयर। आई थिंक बहुत ही इजी तरीके से मैंने आपको बताया और आपको अभी तक में सारे के सारे ईयर याद भी हो गए होंगे। ऐसे ही ट्रिक के साथ बहुत इजी तरीके के साथ चीज़ों को याद करने के लिए हमारा channel subscribe कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए। ये इतने अच्छे अच्छे ट्रिक बनाने के लिए मुझे बहुत ज़्यादा टाइम देना पड़ता है, सोचना पड़ता है, तो मेरी मेहनत को सफल बनाने के लिए बस आपसे यही गुजारिश है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को क्या करें, शेयर करें, बताएं कि यहाँ पे बहुत ईजी तरीके से मैम पढ़ाती हैं, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट, पढ़ते रहिए।